तो ये है gemini ii, ये प्रीमियम लेवल का earbuds है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। बॉक्स में जो प्रोडक्ट है उसे इस तरीके से पैक किया गया है और ये देखिए, ये है चार्जिंग केस और ये जो केस है ये ऐसा दिखता है। जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, एकदम यूनिक टाइप का है, अलग ही डिज़ाइन है। और जो earbuds है ये भी देख सकते हैं कि काफ़ी यूनिक है। जैसे कि मैंने कहा ये प्रीमियम लेवल का है, तो वैसे टाइप की क्वालिटी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। इसे मैं फिर से यहाँ पे डाल देता हूँ। और इसके अलावा बॉक्स में ये कुछ बुकलेट्स दिया हुआ है और जो पैकिंग है ये भी काफ़ी अलग है। जितने भी earbuds का मैंने रिव्यू किया है उसके कंपैरिजन में काफ़ी अलग है, अलग एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ पर है cable, USB to type C cable, और इसमें कुछ एक्स्ट्रा ईयर प्लग कैप्स दिया हुआ है। तो इनकेस अगर ये जो earbuds है आपके कानों में सही तरीके से फिट नहीं हो रहे हैं तो आप ये जो ईयर प्लग कैप्स है इन्हें यूज़ कर पाएंगे। एक्स्ट्रा स्मॉल, स्मॉल और लार्ज ऑप्शंस में अवेलेबल है। तो ये जो यूज़र मैनुअल है इसमें क्यू आर कोड दिया हुआ है, Devialet Gemini ऐप, इसे आपको डाउनलोड करना है और वो मैं कर लेता हूँ। तो एप्लीकेशन का सेटअप मैंने कर दिया है और यहाँ पर देख सकते हैं कि दो ऑप्शंस अवेलेबल है, gemini और gemini ii। मेरे पास gemini ii है तो मैं उसे सेलेक्ट करता हूँ और जो प्रोसेस है वो मुझे फॉलो करना है। तो इसका इंस्टॉलेशन मैंने कर दिया है और सबसे पहले ये देखिए जो earbuds है ये केस में इस तरीके से फिट होते हैं। इसमें वेयर सेंसर भी दिया हुआ है, क्योंकि ये प्रीमियम लेवल का है तो इसमें वो सारी फीचर्स है जो कि आपको एक प्रीमियम लेवल के earbuds में मिलते हैं। टच सेंसिटिव बटन्स के साथ में आता है। यहाँ पर है वो बटन, ये इस तरीके से चार्ज होता है। यहाँ पर ये एलईडी इंडिकेटर दिया हुआ है, प्लस यहाँ पर ये एक बटन है जिसे यूज़ करके बेसिकली जब आप इसे रीसेट करना चाहते हैं या फिर जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है उसके दौरान ये जो बटन है काफ़ी काम में आता है। यहाँ पर नीचे टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, इनकेस अगर आपको इसे चार्ज करना है तो वो ऑप्शन भी अवेलेबल है। तो ये जो earbuds है इन्हें मैंने कानों में पहन लिया है और ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पर यूज़ करके आप इसे कस्टमाइज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी मोड है, जो बैकग्राउंड आवाज़ें हैं बहुत ही क्लियरली सुनाई देने वाली है। नॉइज़ कैंसिलेशन का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर बेसिकली और एक्स्ट्रा ऑप्शंस नहीं है। ये जो आइकन है यहाँ पर इसे टैप करने के बाद ये देखिए इक्वलाइज़र का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपको आपका जो साउंड प्रेफरेंस है उसे कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ से आप कर पाएंगे। ये देखिए ये news, podcast, bass, treble, dynamic, तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, इन्हें भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टीरियो बैलेंस का भी ऑप्शन दिया हुआ है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। कभी-कभार हम कोई ऑडियो सुनते हैं जिसमें लेफ्ट साइड या फिर जो राइट साइड है उसमें से ज़्यादा साउंड आपको सुनाई देता है, तो वैसे सिचुएशन में आप यहाँ से कंट्रोल कर पाएंगे। जैसे कि मैंने कहा ये टच सेंसिटिव बटन्स के साथ में आता है।
तो ये जो बटन्स हैं इन्हें आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आपको क्या करना है जब आप बटन को टैप करते हैं, डबल टैप करते हैं, प्रेस एंड होल्ड करते हैं, तो ये सारे settings for left as well as right यहाँ पर अवेलेबल है। मल्टीपल CONNECTIVITY ऑप्शंस के साथ में आता है, मल्टीपल डिवाइसेस को आप कनेक्ट कर पाएंगे, लेकिन at a given point of time आप एक ही डिवाइस को इन earbuds के साथ में यूज़ कर पाएंगे। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ पर फ़िलहाल अवेलेबल हैं। कोई फर्मवेयर अपडेट आएगा तो यहाँ से आप उसे कर पाएंगे। एक अपडेट आया हुआ है, मैं इसे अपडेट करता हूँ, उसके बाद में इसे मैं टेस्ट करने वाला हूँ। तो जो अपडेट प्रोसेस है मैंने शुरू कर दिया है। तो अपडेट मैंने कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एप्लीकेशन है यहाँ से आपको अच्छा आइडिया मिल जाता है कि जो earbuds है इनमें कितना बैटरी बचा हुआ है, प्लस जो चार्जिंग केस है उसका बैटरी कितना है। अब देखिए जो earbuds है इन्हें कानों में स्पेसिफिक तरीके से आपको डालना है, इस तरीके से कान में डालना है और ट्विस्ट करना है। ये देखिए इस तरीके का फिट आपको मिलने वाला है। जो फिट है बहुत ही बढ़िया है और ये जो earbuds है ये काफ़ी कंफर्टेबल है, इतनी आसानी से आपके कानों से गिरने वाले नहीं है। बहुत ही सिक्योर फिट मुझे मिला हुआ है। इसमें जो ए एन सी फीचर है फ़िलहाल ये एक्टिवेटेड है, अच्छा है, नॉट बैड, लेकिन इससे बेहतर ए एन सी फीचर जो है आपको दूसरे ईयरबड जो है प्रीमियम लेवल के उनमें मिलता है। अभी भी मैं जो एसी की आवाज़ है कुछ हद तक मुझे सुनाई दे रही है, लेकिन कभी-कभार ऐसा होता है कि जब आप earbuds पहनते हैं जिनमें ए एन सी है तो आपके कानों में एक दबाव आता है, तो वैसा कुछ मैं फील नहीं कर रहा हूँ, जो कि काफ़ी अच्छा है। जो टच सेंसिटिव बटन्स हैं उसे प्रेस करके होल्ड करेंगे तो जो ए एन सी फीचर है वो एक्टिवेट होता है, या फिर जो ट्रांसपेरेंसी मोड है वो एक्टिवेट होता है। इसमें Bluetooth 5.2 टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है और ये A P T X adaptive technology भी सपोर्ट करता है। इसमें custom made ten M M high sensitivity drivers use किया गया है। साउंड क्वालिटी जो है एकदम एक्सीलेंट लेवल की है। अगर मैं इसे रेटिंग दूं तो मैं इसे 4.8 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दूंगा। बहुत ही कम ऐसे earbuds हैं जिन्हें मैं इतना ज़्यादा रेटिंग देता हूँ। पहली चीज़ जो नॉइज़ कैंसिलेशन है ये 40 डी बी तक का है, जो कि अच्छा है, नॉट द बेस्ट, लेकिन काफ़ी हद तक अच्छी तरीके से काम करता है। जो इंडिविजुअल earbuds है ये आपको तकरीबन 5 आवर्स का नॉन स्टॉप यूसेज दे सकते हैं। उसके बाद में आपको चार्जिंग केस में डालना है चार्जिंग के लिए, और चार्जिंग केस के साथ में आपको तकरीबन 22 आवर्स का टोटल यूसेज टाइम मिल सकता है। ये wireless क्यू आई चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। डबल ए सी, एस बी सी और Qualcomm A P T X codec support के साथ में आता है। इन earbuds का जो वेट है ये तकरीबन 6 ग्राम्स के आसपास है। बेस बढ़िया है, जैसे इंडियन यूज़र्स को पसंद आता है। वोकल्स भी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी क्लियर है। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी बढ़िया है। मैंने इसके साथ में गेम्स भी खेला है और गेम्स के दौरान मुझे कोई भी लैग नज़र नहीं आया। क्लैरिटी सुपर्ब है और हाई टोन्स और लो टोन्स को ये काफ़ी बढ़िया तरीके से हैंडल करता है। अब ये जो earbuds है इनका जो प्राइसिंग है हाई साइड में है, जैसे कि मैंने कहा ये प्रीमियम लेवल का है। अब ये जो प्रोडक्ट है इसका प्राइसिंग है thirty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees, काफ़ी ज़्यादा प्राइसिंग है और ये खास करके आईफोन, आईपैड और आईपॉड्स के लिए बना हुआ है। अगर आप वो डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं तो आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस इस पर मिलने वाला है। वैसे एंड्रॉयड डिवाइसेस के साथ में भी आप इसे यूज़ कर पाएंगे। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।